Hello friend, welcome back to AC TRADING GYAN। तो फ्रेंड आज हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं RELIANCE INDUSTRIES SHARE का टेक्निकल एनालिसिस। तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख रहे हैं RELIANCE INDUSTRIES के स्टॉक अभी एक सपोर्ट पे काम कर रहा है। जिस सपोर्ट पे काम कर रहा है वो सपोर्ट हमारा निकल के आता है तेईस सौ अंठानवे, मतलब लगभग चौबीस सौ रुपए के आसपास। तो फ्रेंड यहाँ पे आप देखेंगे कई बार स्टॉक यहाँ पे सपोर्ट ले चुका है, लेकिन इस सपोर्ट को ब्रेक कर चुका था और यहाँ पर वापस से एक ब्रेकआउट हमें देखने को मिल रहा है। सारी चीजें मैं आपको डिटेल में यहाँ पर डिस्कस करके बताऊंगा, साथ ही मैं आपको बताने वाला हूँ फ्रेश एंट्री के लेवल, टारगेट और स्टॉप लॉस भी। तो फ्रेंड यहाँ पर आप देखिएगा जो चार्ट आपके सामने प्रेजेंट किया गया ये है डे कैंडलस्टिक पैटर्न चार्ट। यहाँ पर एक कैंडल एक दिन को रिप्रेजेंट कर रही है, इसे मैंने कर दिया हाईलाइट। अब मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ चौबीस सौ रुपए के आसपास यहाँ पर भी आपको स्टॉक देखने को मिल रहा है और यहाँ पर जो कंसोलिडेशन चल रहा है इसके बाद स्टॉक ऊपर की तरफ जाता है। ऊपर की तरफ स्टॉक कहाँ तक गया है तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा सत्ताईस सौ रुपए के आसपास स्टॉक आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। इसके बाद स्टॉक में वापस से करेक्शन हमें दिखाई देता है। ये करेक्शन स्टॉक को नीचे की तरफ लाता है। लगभग लगभग आप देखेंगे यहाँ पर पच्चीस सौ रुपए के आसपास स्टॉक आने की कोशिश करता है। इसके बाद स्टॉक में फिर से आती है तेजी, तेजी के साथ ही स्टॉक ऊपर की तरफ गया। ऊपर कहां तक गया तो आप देखेंगे अट्ठाईस सौ रुपए को ब्रेक करके यहाँ पर ऊपर की जो मैंने लाइन बनाई है, रेजिस्टेंस लाइन है हमारी, इसे यहाँ पर स्टॉक टच करता हुआ आपको दिखाई देता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसके बाद स्टॉक में तेजी से करेक्शन आता है, बड़ी बड़ी रेड कैंडल यहाँ पर बनती है आपको दिखाई देती है। स्टॉक फिर से सपोर्ट तक आता है जो कि चौबीस सौ रुपए पे आपको दिखाई दे रहा है। ये देखिएगा चौबीस सौ रुपए तक गिरने के बाद स्टॉक में फिर से क्या होता है, एक तेजी आती है। यहाँ पे स्टॉक चौबीस सौ तक आ चुका है, यहाँ पे आप देख सकते हैं चौबीस सौ रुपए तक आने के बाद यहाँ पर क्या जनरेट किया इसने, सपोर्ट जनरेट किया। साथ ही में दो सौ दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की ये ग्रीन लाइन जो दिख रही है यहाँ पर भी स्टॉक ने सपोर्ट लिया, ये भी कंसीडर किया जा सकता है। यहाँ से स्टॉक में आती है तेजी, तेजी के साथ स्टॉक फिर से ऊपर की तरफ गया। इस बार स्टॉक आपको अट्ठाईस सौ रुपए तक देखने को मिलता है। साथ ही में यहाँ पर फिर से अपने रेजिस्टेंस लाइन को टच करता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पे स्टॉक की जो सपोर्ट है वो तो एज it is है, सिमिलर आपको दिखाई दे रहे हैं, लेकिन जो रेजिस्टेंस है उन्हें आप ध्यान से देखेंगे तो नीचे उतरता हुआ आपको स्टॉक दिखाई देगा। ये देखिए पहले का रेजिस्टेंस कहाँ था, अट्ठाईस सौ रुपए के बहुत ऊपर था, ये वाला रेजिस्टेंस कहाँ आया, अट्ठाईस सौ रुपए के आसपास है, जो कि नीचे की तरफ हमें दिख रहा है। यहाँ पर एक स्लोप बनता हुआ दिखाई देता है और स्टॉक में होता है फिर से करेक्शन। इस करेक्शन के साथ ही स्टॉक वापस से हमारे नीचे के लेवल चौबीस सौ पे आता हुआ आपको दिखाई देता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टॉक चौबीस सौ रुपए पे कितना ज्यादा टाइम तक कंसोलिडेट करता हुआ आपको दिखाई दिया। इतने बड़े कंसोलिडेशन में जब स्टॉक ऊपर की तरफ चला तो एकदम ऊपर नहीं गया, स्टॉक हल्का फुल्का ऊपर गया। ये देखिए आप, थोड़ा सा ऊपर जाने के बाद एक बार से रिटेस्टिंग करने फिर आता है नीचे की तरफ और फाइनली यहाँ पर फिर से एक सपोर्ट जनरेट कर लिया। ये देखेंगे आप, यहाँ पर एक सपोर्ट जनरेट होने के बाद स्टॉक जब तेजी से ऊपर की तरफ जा रहा है तो इस बार जब स्टॉक ऊपर की तरफ गया तो आपको कहाँ स्टॉक देखने को मिलता है, तो आप यहाँ पर देखेंगे स्टॉक आपको सत्ताईस सौ रुपये तक यहाँ पे देखने को मिल जाता है। सत्ताईस सौ रुपये आपको जो दिखाई दे रहा है ये हमारी वही लाइन है जो कि हमारी ऊपर की रेजिस्टेंस लाइन है, लेकिन अब ये स्टॉक क्या कर रहा है, धीरे धीरे और भी नीचे की तरफ आता जा रहा है। ये देखिएगा यहाँ पे आने के बाद हल्का सा इसमें करेक्शन फिर हमें देखने को मिलता है।
ये देखिए इस करेक्शन के बाद स्टॉक में फिर से आता है ऊपर की तरफ। यहाँ पे देखिए ऊपर कहाँ पे टच करा स्टॉक ने इस बार वापस से, तो आप देख रहे हैं यहाँ पे वापस से स्टॉक ने हमारे रेजिस्टेंस लाइन को टच किया और इसके बाद फाइनली स्टॉक के अंदर फिर से गिरावट हुई, लेकिन ये गिरावट भी बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं थी और यहाँ पर गिरावट होने के बाद स्टॉक एक बार फिर से रिटेस्टिंग करने के लिए ऊपर की तरफ जाता है, लेकिन फाइनली इस बार जब स्टॉक की रिटेस्टिंग हो जाती है तो स्टॉक तेजी से नीचे की तरफ उतरा है और अपने सपोर्ट को तोड़ता हुआ, इसका सपोर्ट कहाँ था चौबीस सौ रुपये, उसे तोड़ता हुआ स्टॉक लगभग तेईस सौ रुपये को टच करने की यहाँ पर कोशिश करता है, सौ पॉइंट नीचे अपने सपोर्ट से यहाँ पर चला जाता है। अब आप देखेंगे ध्यान से स्टॉक के अंदर जो करेक्शन आपको दिखाई दे रहे हैं, ये करेक्शन वापस से ऊपर की तरफ चल रहा है और अब स्टॉक जो है धीरे धीरे वापस करेक्ट होकर के ये देखिए वापस से ब्रेकआउट मिला है चौबीस सौ रुपए को और स्टॉक अभी चौबीस सौ तेरह पे क्लोजिंग दे चुका है लास्ट ट्रेडिंग डे पे। आज है पांच अक्टूबर और यहाँ पर जो क्लोजिंग दी चौबीस सौ तेरह पे, ये चार अक्टूबर की बात है। आज तो मार्केट क्लोज है, लेकिन जैसे ही मार्केट छह अक्टूबर को खुलता है मैं आपको रिकमेंड करूंगा आपको इसके अंदर बाइंग करना चाहिए। यदि आप यहाँ पर बाइंग करते हैं चौबीस सौ तेरह पे तो आप यहाँ पर टारगेट क्या रखेंगे, तो ऊपर की जो हमारी ट्रेंड लाइन है यही आपका टारगेट रहेगा। ऊपर की ट्रेंड लाइन लगभग अगर हम बात करें तो यहाँ पच्चीस सौ अस्सी तक या फिर इसके आसपास आपको देखने को मिल जाएगी। तो फ्रेंड यहाँ पर आपको बताना चाहूंगा क्या है आपका एंट्री लेवल। एंट्री लेवल मैंने आपको बताया है चौबीस सौ तेरह रुपए का, आप इसे चौबीस सौ कंसिडर कर सकते हैं। चौबीस सौ की एंट्री के साथ जो टारगेट आपका निकल के आएगा लगभग छब्बीस सौ रुपए आप मान सकते हैं आपका टारगेट निकल करके आ रहा है साढ़े पच्चीस सौ से छब्बीस सौ के बीच में। इसके बाद अगर बात करें स्टॉप लॉस की तो फ्रेंड यहाँ पर मैं आपको रिकमेंड करूंगा स्टॉप लॉस आपको यहाँ पर ज्यादा बड़ा नहीं रखना है। आप फिफ्टी पॉइंट का जहां पे भी आपकी एंट्री होती है वहां से पचास पॉइंट का नीचे स्टॉप लॉस रखेंगे। और यदि आप बाइंग करते हैं, सपोज आपने बाइंग का किया है चौबीस सौ तेरह पे, आपका स्टॉप लॉस क्या है यहाँ पर तेईस सौ साठ रुपए का। तो फ्रेंड यहाँ पर आप अगर बाइंग करते स्टॉक नीचे की तरफ जाता है तब तो आपको स्टॉप लॉस को एज it is रखना होगा, लेकिन सपोज चौबीस सौ तेरह पे आपने बाइंग किया और स्टॉक ऊपर की तरफ मूव करता है तो यदि स्टॉक चौबीस सौ पचास तक चला जाता है तब आपको अपने स्टॉप लॉस को कॉस्ट टू कॉस्ट शिफ्ट कर देना है। और यदि स्टॉक यहाँ से और ऊपर की तरफ चलता है तब आपको क्या करना पड़ेगा, अपने प्रॉफिट को सेव करने के लिए आपके स्टॉप लॉस को और भी ऊपर की तरफ ट्रेल करते जाना है। ऐसा नहीं कि आपको स्टॉप लॉस फिक्स रखना है, स्टॉप लॉस ऊपर की तरफ आपका चलता रहेगा जिससे कि आपको ज्यादा लॉस यहाँ पर नहीं होने वाला है। डेफिनेटली स्टॉक अब ऊपर की तरफ चलेगा और आपको यहाँ पे प्रॉफिट देखने को मिल जाएगा। तो फिर यहाँ पे मैंने आपको बताया किस तरह से आपको एंट्री करना है। एंट्री पॉइंट आपका चौबीस सौ रुपए का है, नीचे की तरफ तेईस सौ पचास आपका स्टॉप लॉस है। जहां पर भी एंट्री करें वहां से पचास पॉइंट का आपका स्टॉप लॉस रखना है। ऊपर की तरफ जो टारगेट है वो साढ़े पच्चीस सौ से छब्बीस सौ के बीच में आपका निकल करके आ रहा है। तो फ्रेंड ये था हमारे reliance industries शेयर को लेकर टेक्निकल व्यू। इसी तरह के और भी वीडियो पाने के लिए चैनल को अभी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much for watching this video.